पहली खबर है सिवान जिले के जीरादेई प्रखंड के अकोलही गांव स्थित अनंतनाथ धाम मंदिर काफी भक्तों के आस्था का केंद्र है। ऐसी मान्यता है कि भक्तों के आस्था और विश्वास का केंद्र बन चुके इस शिवालय में जो भी श्रद्धालु भक्त पहुंचकर सच्चे मन से पूजा अर्चना करते हैं, मंदिर में विराजमान भोले बाबा की शिवलिंग की कृपा उन पर बरसती है तथा उन्हें अभिष्ट की प्राप्ति होती है। मान्यता के अनुसार शिवलिंग की स्थापना नाग साधु ने की थी। इस मंदिर के पास स्थित तालाब में सैकड़ों वर्षों पूर्व नागा साधु ने जल समाधि ली थी। यहाँ प्रतिदिन सैकड़ों श्रद्धालु मंदिर में पूजा अर्चना करने के लिए आते हैं। अगली खबर गोपालगंज जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में उत्पाद विभाग की टीम द्वारा शराब के खिलाफ विशेष अभियान चलाकर 46 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार अभियुक्तों के खिलाफ उत्पाद विभाग की टीम द्वारा उत्पाद अधिनियम के तहत कार्रवाई शुरू कर दी गई है। दरअसल सूबे में पूर्ण शराबबंदी कानून लागू है, बावजूद शराब तस्करों और शराब के सेवन करने वालों की कमी नहीं हो रही है। आए दिन उत्पाद विभाग की टीम शराब तस्करों और शराबियों पर नकेल कसती जा रही है, बावजूद शराबबंदी कानून का डर नहीं है। उत्पाद विभाग द्वारा ऐसे लोगों पर कार्रवाई कर सलाखों के पीछे भेजती रही है। विभाग की टीम ने नोडल रेड के तहत कुल 46 लोगों को विभिन्न थाना क्षेत्रों से गिरफ्तार किया है, जिसमें शराब की सेवन करने वाले 32, बेचने के आरोप में 14, कुल 46 आरोपी शामिल है। अगली खबर सिवान के मैरवा थाना क्षेत्र के लंगरपुरा गांव में रविवार को हत्या मामले में फरार आरोपी के घर Police ढोल नगाड़े के साथ पहुंची। मैरवा थाने की Police घर पर पहुंचकर Court के आदेश पर कुर्की जब्ती के लिए इश्तेहार चिपकाया है। इंस्पेक्टर मुकेश झा और थाना प्रभारी मनोज कुमार के साथ Police बल मौजूद थी। इंस्पेक्टर मुकेश झा ने बताया कि Court के निर्देश पर मुख्य अभियुक्त विजय पांडे घटना के बाद फरार चल रहा है। Police द्वारा लगातार छापेमारी के बाद भी वो फरार चल रहा था। आरोपी ये पकड़ में नहीं आ रहा है। Court के आदेश पर आरोपी के घर इश्तेहार चिपकाया गया है। अगर कुछ दिनों में हत्या केस में वह सरेंडर नहीं करता है तो Court के आदेश पर कुर्की जब्ती की कार्रवाई की जाएगी। अगली खबर, विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला में देश विदेश से श्रद्धालु पहुंचते हैं। वहीं सावन मास की सातवीं सोमवारी को बाबा बासुकी नाथ धाम स्थित शिवलिंग पर जलाभिषेक करने के लिए भागलपुर के एसएम कॉलेज सीढ़ी घाट से हजारों डाक बम कांवड़ियों का जत्था बोल बम हर हर महादेव के जयकारों के साथ रवाना हुए। एसएम कॉलेज सीढ़ी घाट से कांवड़ियों ने गंगा स्नान कर पात्र में जल भरकर गेरुआ वस्त्र धारण किए। भीषण उमस भरी गर्मी के बावजूद डाक, डाक बम नंगे पैर कांवड़िया पैदल गाजे बाजे के साथ नाचते झूमते रवाना हुए। इसके अलावा प्रमुख समाज सेवी लोगों ने कांवड़ियों के लिए फल शरबत खान पान के लिए स्टॉल भी लगाए हैं। कांवड़ियों के साथ साथ मनोरंजन हेतु चल रहे डीजे पर बाबा के गीतों को सुनकर बम झूम झूमते नाचते बोल बम की जयकारे लगाते रहे।
अगली खबर समस्तीपुर जिला के विद्यापति नगर थाना क्षेत्र के सिमरी पंचायत के सिमरी गांव में चोरों ने पूर्व SDO रामेश्वर प्रसाद राय के घर में चोरी की घटना को अंजाम दिया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि गृह स्वामी हर दिन की भांति शनिवार को भी पूरे परिवार के साथ खाना खाने के बाद सभी अपने अपने कमरे में सोने चले गए। रात्रि करीब एक बजे पूर्व SDO के सासू मां शौच के लिए उठी तो देखा कि आंगन की ओर जाने वाले रास्ते का गेट बंद है। फिर उन्होंने दूसरे गेट को चेक किया तो गेट खुला हुआ था। वो अपने दामाद को जगाने गई तो उनका बाहर के रूम का गेट बंद था। स्पष्ट रूप से बता दें कि चोरों द्वारा चोरी किए जाने के समय जिस जिस कमरे में लोग सोए हुए थे उस कमरे के बाहर गेट को बंद कर दिया गया था। उसके बाद चोरी की घटना को अंजाम दिया गया।